हेलो एवरीवन, सो गाइज आप सभी का स्वागत है Adda247 के इंजीनियरिंग इस प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है रजत। गाइज आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ उन सभी डिप्लोमा एस्पिरेंट की जो कहीं ना कहीं अपनी प्रिपरेशन को SSC JE examination clear करने के डायरेक्शन में लगाए हुए हैं। जी हाँ गाइज, एक ऐसा एग्जामिनेशन है जहाँ पे सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल तीनों ही ब्रांच के बच्चे एलिजिबल होते हैं। आप में अगर डिप्लोमा किया है, बीटेक किया है, दोनों ही बच्चे जो पास आउट हो जाते हैं वो सारे के सारे इस फॉर्म को भर सकते हैं। अमूमन 4 से 5 लाख बच्चे हर साल SSC JE के एग्जामिनेशन को देते हैं। दो स्टेज में एग्जामिनेशन होते हैं, CBT 1 और CBT 2। आइए चलिए जानते हैं कि जो अभी तैयारी शुरुआत अपनी करना चाहते हैं, बेसिक से स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर कंफ्यूज हैं, कर चुके हैं स्टार्ट लेकिन समझ नहीं आ रहा है कि कैसे क्लियर होगा, उन सभी बच्चों के लिए एक सिंपल सा साधारण सा तरीका जिसको फॉलो किया तो 100% आप अपने एग्जामिनेशन को, गोल को अचीव कर लोगे, सिलेक्शन को पालोगे। चलिए बात करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने के स्टार्टिंग में ही बता दूं कि आपको लास्ट में मैं बैचेज के बारे में भी बताऊंगा, जो बैच आप ज्वाइन करके अपनी प्रिपरेशन को कायदे से कर सकते हैं SSC JE की एग्जामिनेशन के लिए। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हमें टारगेट कितना करना है। जी गाइज, आपको एक लमसम टारगेट बताता हूं। आइडियली सिविल वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा कम होता है कट ऑफ, लेकिन यहाँ पे मैंने 150 टारगेट रखा है। टेक्निकल में 75 प्लस, रीजनिंग में 45 या उससे ज़्यादा, 50 नंबर की रीजनिंग होती है, 100 नंबर का टेक्निकल होता है और जीके जीएस 50 नंबर का होता है। यहाँ पे हार्ड थोड़ा सा बच्चों को लगता है क्योंकि जीके जीएस उतने टच में नहीं होते हैं बच्चे, तो 30 प्लस मार्क्स बहुत अच्छे मार्क्स माने जाते हैं। अब यहाँ पे ये 150 नंबर अगर कोई बच्चा स्कोर करता है तो डेफिनेटली उसके सिलेक्शन के चांसेस बहुत अच्छे हो जाते हैं। इनफैक्ट CBT 1 तो क्लियर होता ही, CBT 2 में भी अगर परफॉर्मेंस उसकी अच्छी आएगी तो टॉप मोस्ट डिपार्टमेंट में जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसी टॉप मोस्ट डिपार्टमेंट की बात करने वाला हूं मैं, और यहाँ पे आपको बेसिक बताऊंगा कि सबसे पहले अगर कोई बिगिनर है तो करे क्या। सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई भी प्रीवियस ईयर की किताब उठा लेनी है, कोई भी अच्छी किताब प्रीवियस ईयर की। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक बुक का सैंपल दिख रहा है, अपने एड्रेस पे आप लोग मंगा भी सकते हो, Adda247 सिविल इंजीनियरिंग के है। इसी तरीके से मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के लिए भी है। अब प्रीवियस ईयर की किताब क्यों बोला मैंने कि प्रीवियस ईयर की PYQ जब सॉल्व करोगे आप तो इसमें आपको क्वेश्चंस देख के पता चलेगा कि ये सब्जेक्ट के क्वेश्चन मुझसे हो पा रहे हैं कि नहीं हो पा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सिविल का पेपर, इसमें प्रीवियस ईयर के सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस हैं। सर्वेइंग उठा लिया, सर्वेइंग के क्वेश्चंस किए हमने और 50 क्वेश्चन किए, 50 में से हमें 10 क्वेश्चन हुए, 40 नहीं हुए, तो हमें आइडिया लग रहा है कि हाँ कुछ कुछ चीज़ें हमारे दिमाग में हैं, पढ़ने से चीज़ें ठीक हो सकती हैं, चीज़ें समझ रहा हूँ लेकिन अभी क्वेश्चन नहीं हो पा रहे हैं। तो इससे एक अंदाज़ा लगेगा कि आप कितने पानी में हो, कितनी आपकी पढ़ाई हुई है और कितनी करनी आवश्यक है। प्रीवियस ईयर एग्जैक्ट वही क्वेश्चन होते हैं जो एग्जामिनेशन में पुराने वर्षों में पूछे गए होते हैं। तो सिविल इंजीनियर्स सबसे पहला स्टेप यही फॉलो करना है मार्क्स को लेके।
अब पेपर वन में जाना है तो पेपर वन क्लियर करने के लिए कॉलेज में तो रीजनिंग वगैरह बहुत ज़्यादा पढ़ते नहीं हैं, जनरल अवेयरनेस नहीं पढ़ते हैं। हाँ, टेक्निकल सब्जेक्ट में भी हो सकता है कुछ लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे हों, सिविल और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वाले बच्चे। जो पहला पेपर होगा उसमें तीनों पोर्शन आता है। अब इन तीनों पोर्शन में से रीजनिंग आप आसानी से स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। कैसे? रोज प्रैक्टिस करके। अगर डेली प्रैक्टिस करते हो पचास क्वेश्चन की ही कम से कम, लेकिन फिफ्टी क्वेश्चन की डेली प्रैक्टिस करते हो तो reasoning day by day improve हो जाएगी। जनरल अवेयरनेस की बात करूं, जनरल अवेयरनेस में कभी थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, कभी लगेगा कि आसान हो गई चीज़ें, कभी लगेगा कि सारी चीज़ें याद हैं, कभी लगेगा भूल गए, लेकिन इसमें भी रूटीन आपको डेली ही रखना पड़ेगा। डेली पढ़ने की आदत बनेगी तभी जनरल अवेयरनेस स्ट्रांग होगा, पूरा जीके जीएस वाला पोर्शन। कुछ शॉर्ट नोट्स भी काम आएंगे जो कि आपको रोज रेगुलर बेसिस पे बनाने पड़ेंगे, खुद से पढ़ते हो तो, और टीचर्स पढ़ाते हैं तो नोट्स वगैरह सारे प्रोवाइड कराते हैं जिसको आपको रिवाइज करना होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए सिविल इंजीनियर, सिविल में बहुत सारे सब्जेक्ट है, इसी तरीके से mechanical, electrical, branch wise subject आपको पता करना होगा कौन सा सब्जेक्ट आपका स्ट्रांग है, कौन सा वीक है। इनिशियल डेज में सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट मजबूत है ना उसी पे फोकस करना है, कॉन्फिडेंस आपका जनरेट होगा, बिल्ड होगा। तो जो सब्जेक्ट आपको अच्छे लगते हैं उसको पहले पढ़ो, वहां से देखो कि प्रीवियस ईयर के आए हुए क्वेश्चंस कितने हो पा रहे हैं, और वहां से धीरे धीरे आपकी गाड़ी चल पड़ेगी। उसके बाद ये सारी चीज़ें कर लोगे तो आपको फिर धीरे धीरे मॉक टेस्ट वगैरह देने की आदत डालनी पड़ेगी। अब जैसे मैं बताऊं तो पेपर टू है, पेपर टू में भी आपको भी पता है कि टेक्निकल ही टेक्निकल आ रहा है, इसमें नॉन टेक्निकल हट गया। सिविल ब्रांच होगी तो सिविल के ही क्वेश्चंस दिखाई देंगे आपको, सौ क्वेश्चन तीन सौ नंबर के, तीन तीन नंबर के एक एक क्वेश्चन, नेगेटिव मार्किंग भी इसमें वन थर्ड की हो जाती है। तो यहाँ पे सी बी टी टू भी ऑनलाइन मोड पे अब हो रहा है, इसमें भी आपको उसी तरीके से प्रैक्टिस करनी है जैसा आपने सी बी टी वन में टेक्निकल के लिए किया था। दोनों को कंबाइंड लेके चलेंगे तो आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। दो तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। syllabus हमेशा आपको दिमाग में होना चाहिए, प्रिंट आउट करा कर रख लो। इनिशियल लेवल पे बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहे हो तो सबसे इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग अरे syllabus दिमाग में है, दिमाग में नहीं होता है syllabus. हर एक पॉइंट क्या क्या लिखा है उसमें सारे पॉइंटर्स आपके सामने टेबल पे होने चाहिए। टाइम एलोकेटेड एलोकेशन, अब टाइम एलोकेशन में क्या हो गया कि हम रीजनिंग कब पढ़ें, नॉन टेक कब पढ़ें, टेक्निकल कब पढ़ें, नॉन टेक में भी जीके जीएस कब पढ़ें, ये बहुत डिसाइडिंग फैक्टर होता है। टाइम हम पढ़ने को तो देते हैं लेकिन किसको कितना समय देना है ये इंपॉर्टेंट है। रीजनिंग में आपने सपोज करो ज़्यादा समय दे दिया, जीके जीएस पे नहीं दिया, टेक्निकल पे ज़्यादा दे दिया, नॉन टेक ही छोड़ दिया, तो एग्जामिनेशन में हमेशा आपको नॉन टेक में कम नंबर दिखाई देंगे और उससे आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। प्रीवियस ईयर का मैंने बोला ही, और मॉक टेस्ट आपको देना ही देना है। मिस्टेक्स जो भी होंगी उन टेस्ट में उससे आपको धीरे धीरे सीखना है और इम्प्रूव करना है। इन सब चीज़ों को आप क्लासेस के साथ साथ भी कर सकते हो। अगर कॉलेज गोइंग हो, फाइनल ईयर में हो, प्री फाइनल ईयर में हो, तो आप क्या कर सकते हो कि अपने कॉलेज की पढ़ाई कर रहे हो, बस केवल छोटे छोटे लेक्चर्स देखने हैं आपको। आपके लिए इतनी आसान हो जाएगी सिविल इंजीनियरिंग, आपको दस किताबों से कंटेंट ढूंढ के नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं होगी, वो टीचर आपका काम करेंगे, आपको पढ़ाएंगे, आपको वही नोट्स बनाने हैं जो आपको बताया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसके लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था गाइज कि SSC JE 2025 की तैयारी करने वाले सभी बच्चों के लिए सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, ये जैसे सिविल का बैच दिख रहा है वैसे ही मैकेनिकल के लिए भी है, इलेक्ट्रिकल के लिए भी है। 2025 के लिए सिविल का बैच तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। देखो ये प्योर हिंदी वाला है, इसमें हिंदी में लिखाया भी जा रहा है, हिंदी में पढ़ाया भी जा रहा है। ये बाईलिंगुअल है, ये बहुत बेहतरीन है, मैक्सिमम बच्चों की चॉइस यही होता है। बाईलिंगुअल मतलब हम जैसे बात कर रहे हैं इस तरीके से समझाने का काम सब कुछ हिंदी में होता है और लिखवाने का काम इंग्लिश में, वो भी बहुत ईजी लैंग्वेज में। ठीक, तो यहाँ पे आपको दोनों में से कोई सा भी बैच ऑप्ट कर लेना है। प्रॉपर वैलिडिटी रहेगी, छः महीने एक साल की वैलिडिटी के साथ, ये तो पूरा का पूरा एक साल की वैलिडिटी मिलेगी 2025 एग्जामिनेशन तक। और इसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों ही, मतलब सी बी टी 1 और सी बी टी 2 दोनों ही एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कंप्लीट मिल जाएगी। आपको बस क्या करना है, अपनी रेगुलरिटी। हाँ, कभी लाइव क्लासेस मिस हो जाती हैं तो उनकी रिकॉर्डेड वीडियो मिलती है, रात में देख लो। कॉलेज है आपका, नहीं देख पाए कॉलेज टाइमिंग पे, या बाहर गए हो, कुछ इमरजेंसी थी, रिकॉर्डेड सेशन पड़ा रहेगा एप्लीकेशन पे, आप जाओ रिकॉर्डेड वीडियो देख लो, जब मन करे तब देख लो। ठीक, 27 जून से स्टार्ट हो रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि न्यू बैच है, आप सभी को इन्फॉर्म करना ज़रूरी था, इसलिए मैंने बताया। अभी जाइए एनरोल कीजिए और मिनिमम प्राइस में किसी भी बच्चे को इस बैच को ज्वाइन करना है। Adda247 एप्लीकेशन है, ऐप डाउनलोड करो फ़ोन में, डाउनलोड करने की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और उसके बाद AE JE exams, AE JE exams पे क्लिक करना, SSC JE पे क्लिक करना और उसमें आपको ये बैच दिखेगा। प्राइस ज़्यादा दिखेगी आपको, बस डिस्काउंट कोड ये टाइप कर लेना वाई टू नाइन थ्री और अप्लाई पे क्लिक करना। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करोगे तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा आपको मैक्सिमम, ज़्यादा से ज़्यादा जितना डिस्काउंट पॉसिबल हो सकता है, और बहुत ही कम प्राइस में ये बैच आपको दे दिया जाएगा। इस बैच में आप जुड़ के अपनी क्लासेस को स्टार्ट कर सकते हैं, अपनी पढ़ाई को बेहतरीन तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप आपको सारी क्लैरिटी मिल गई होगी, क्या क्या पढ़ना है, चाहे सेल्फ स्टडी करना है या फिर क्लासेस करनी है, जो भी करना है आपको अभी से स्टार्ट करना पड़ेगा। सात से आठ महीने प्रॉपर आपको मेहनत करनी पड़ेगी एग्जामिनेशन में सिलेक्शन लेना है तो। Thank you so much, bye bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning guys, thank you.